गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। वेलकम करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने जा रहे हैं। जैसा आप जानते हैं कि civil engineering के फाइनल सेमेस्टर में, सिक्स सेमेस्टर में प्रोजेक्ट वर्क होता है और सभी ब्रांचेस में होता है। तो आज हम ऐसे पांच बेस्ट प्रोजेक्ट आइडिया के बारे में बात करेंगे जो कि civil engineering के स्टूडेंट्स को ज़रूर उन पर विचार करना चाहिए और उन पर अपने प्रोजेक्ट्स को बनाना चाहिए। तो ये पॉलिटेक्निक और जो engineering के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हैं। तो आइए बिना देरी की शुरुआत करते हैं और देखते हैं सबसे पहला प्रोजेक्ट आपके लिए क्या हो सकता है। तो सबसे पहला जो प्रोजेक्ट आपके लिए है वो है design and estimation of low cost water harvesting system for polytechnic, यानी कि पॉलिटेक्निक हेतु कम लागत के वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का डिज़ाइन एवं उसका आकलन करना। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं जो वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम है वो आज के समय की डिमांड है, चाहे वो वाटर को स्टोर करने के लिए हो, चाहे वो जो ज़मीनी पानी है उसको जो है तो रिचार्ज करने के लिए हो। आप जानते हैं कि जो ग्राउंड लेवल, जो वाटर का लेवल है वो बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा है और मद्रास में, चेन्नई में आपने स्थिति देखी होगी कि बिल्कुल जो ग्राउंड लेवल, जो वाटर का जो ग्राउंड लेवल था बिल्कुल जीरो हो गया था थ्योरेटिकली। तो वहाँ कितनी समस्याएं हुई और आज भी सूखाग्रस्त क्षेत्र, ये हमारे बुंदेलखंड क्षेत्र ले लीजिए जहाँ पर संस्थाएं दूर दराज की हैं, कितनी प्रॉब्लम्स आती है। तो आप पॉलिटेक्निक के हिसाब से, आप पॉलिटेक्निक में यदि अध्ययनरत हैं या engineering कॉलेज में अध्ययनरत हैं तो वहाँ के लिए आप एक low cost water harvesting system, चाहे वो रूफटॉप वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम हो या किसी अन्य तरह से, उसको आप डिज़ाइन कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख भी पा रहे हैं, इस तरह से आपको बताना है। तो देखिए, वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम कई तरीके का हो सकता है और डिपेंड करता है बिल्डिंग किस तरीके की है। मान लीजिए कोई दस फ्लोर की बिल्डिंग है, उसके लिए उसका जो सिस्टम होगा, जो डिज़ाइन होगा, जो एस्टीमेशन होगा वो अलग होगा। तो आपको पॉलिटेक्निक के हिसाब से बहुत सारे ऐसे पॉलिटेक्निक हैं नए बने हैं, मान लीजिए वहाँ नया हॉस्टल बन रहा है तो वहाँ पर उसकी डिज़ाइन के साथ ही पहले जो स्ट्रक्चर मिला तो उसके साथ ही वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम था, तो वहाँ जो निर्माण इकाई थी हो सकता है उसने बना दिया हो। लेकिन मैक्सिमम पॉलिटेक्निक अभी भी ऐसे हैं जहाँ पर वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम उपलब्ध नहीं है और ये ए आई सी टी के नॉर्म्स में भी आता है। तो आपको इस पर ज़रूर काम करना चाहिए। एज ए सिविल इंजीनियर आप इसमें पूरा कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, उसका डिज़ाइन कर सकते हैं और एक अच्छा model, low cost water harvesting model आप सजेस्ट कर सकते हैं जो न सिर्फ आपके पॉलिटेक्निक के लिए बल्कि पूरे जो न सिर्फ यूपी बल्कि जो अदर जो पॉलिटेक्निक संस्थान हैं उनके भी कहीं ना कहीं काम आएगा। आप यदि नेट पर अभी आप रेडीमेड ढूंढें कि आगे पॉलिटेक्निक की हमारी जो बिल्डिंग है उसके लिए कौन सा रेडीमेड, क्या डायमेंशंस हो, क्या सिस्टम हो, तो आपको बड़ी मुश्किल से मिलेगा। आप चाहे सर्च करके देख लीजिए। तो वो काम आप करके दिखाइए और आप दूसरों के लिए एक रोल मॉडल बनिए कि देखिए इस संस्था के पॉलिटेक्निक के छात्रों ने ये वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का डिज़ाइन तैयार किया है और बताया है कि ये बेस्ट है वहाँ की बिल्डिंग्स के हिसाब से, इसको यदि हम इम्प्लीमेंट कराते हैं तो इतना कॉस्ट आएगा, इस इस तरह से बनाना है ईजी स्टेप्स में और आप उसको बना लेंगे।
तो जैसे पॉलिटेक्निक बरगढ़ की यदि हम बात करें तो यहाँ भी अभी वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाए जा रहे हैं, तो उसमें स्टूडेंट्स को शामिल किया जाएगा। जो मटेरियल होगा वो संस्था प्रोवाइड करेगी आपको, ईंट, सीमेंट या जो इस तरीके के बालू ये सब होता है वो आपको अपने पैसे नहीं लगाना है। आपका काम है उसका डिजाइन तैयार करना, साइट का पूरा सर्वे करना और क्या बेस्ट मॉडल हो सकता है वहाँ के लिए वो आपको बताना और उसका पूरी कॉस्ट का एस्टिमेशन करना। तो ये महत्वपूर्ण तथ्यों को याद रखते हुए उम्मीद करता हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट मॉडल है ये आपके लिए सर्वोत्तम होगा। जो मैंने हेडिंग बताई है उसी तरीके से उस पर आप काम करिए। दूसरा है आपका जो हो सकता है structural analysis of polytechnic buildings, यानी पॉलिटेक्निक भवनों का स्ट्रक्चरल एनालिसिस करना। आप जानते हैं कि ये जो आपका सब्जेक्ट है इस तरीके का civil engineering के फाइनल सेमेस्टर में होता है, ठीक है। यदि वो आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो या आप नहीं भी पढ़ रहे हो तो स्ट्रक्चरल एनालिसिस करना आपको ज़रूर आना चाहिए। तो उसकी शुरुआत आप कहाँ से करिए, आप अपने पॉलिटेक्निक के भवन से करिए या आप engineering कॉलेज में पढ़ रहे हैं आप वहाँ से पढ़िए। एनालिसिस के लिए पूरे आप थ्योरी के सिद्धांत आप लगा सकते हैं। एनालिसिस का जो आपने पढ़ा है अपने सिलेबस में, जो आपने सब्जेक्ट पढ़ा है उससे पूरा नॉलेज को आप प्रैक्टिकली आपको इंप्लीमेंट करना है। आप स्ट्रक्चरल एनालिसिस करने के लिए कोई सॉफ्टवेयर, यदि ईजी टू यूज सॉफ्टवेयर है, आप ऑनलाइन आप जाइए सर्च करिए, आप उसमें काम कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स के मैं आपको नाम बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तो आप उन पर काम कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा होगा कि आप अपना जो बिल्डिंग जो आपका पॉलिटेक्निक है उस पर आप फोकस करते हुए उसका स्ट्रक्चरल एनालिसिस करके एक रिपोर्ट तैयार करें जो सिर्फ ना आप संस्था के काम आएगी बल्कि और दूसरे संस्थाएं भी प्रेरित होकर के वहाँ इस तरीके के काम जरूर कराएंगी और ये कहेंगी कि देखो हमारे पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स कितने मेधावी हैं कि उन्होंने स्ट्रक्चरल एनालिसिस करके पूरी रिपोर्ट तैयार कर ली। लेकिन इसके लिए आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी होगी, पूरे कॉन्सेप्ट को समझना होगा, तब जा करके आप इस लायक बन पाएंगे कि स्ट्रक्चरल एनालिसिस पूरे भवनों का आप हॉस्टल ले सकते हैं, मेन बिल्डिंग ले सकते हैं और अन्य भवन जो आपके वहाँ पर बने हों उनका आप ले सकते हैं और उनका पूरा स्ट्रक्चरल एनालिसिस कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है और एज ए civil engineer पूरा आपको उसमें कंट्रीब्यूशन देना है। तीसरा प्रोजेक्ट है आपका design and fabrication of bascule bridge working model. तो बस्क्यूल बांध के कार्यकारी मॉडल का डिजाइन एवं निर्माण करना। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट सिविल के क्या करते हैं कि मॉडल बनाते हैं। मॉडल में क्या करते हैं, सिंपल एक, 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 वो, एक उसमें एक कार्डबोर्ड लेते हैं, उस पर एक, एक रोड बना दिया या एक ब्रिज बना दिया, कार खड़ी कर दी, तो वो मॉडल थोड़ा सिंपल हो जाता है। सिंपल इन द सेंस कि मान लीजिए आठवीं दसवीं में पढ़ने वाले बच्चे साइंस के प्रोजेक्ट मॉडल लगाते हैं, उसमें भी वही चीज़ करते हैं। तो आप में और उनमें अंतर क्या है? तो कहने का मतलब है आपकी जो प्रोजेक्ट फाइल है, जो आपके मॉडल हैं, वो साइंस जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनसे बिल्कुल अलग होना चाहिए। या भवन का किसी ने बना दिया तो वो किसी काम के नहीं, आपको वर्किंग मॉडल बनाना है, पूरा उसका एनालिसिस करना है, कैसे कार्य करेगा, कैसे कर रहा है, तो वो आपको करना है। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे लंदन का आपने टावर ब्रिज का नाम सुना होगा, ये आप देखिए, तो ये आपका ब्रिज है। इस तरीके का आप वर्किंग मॉडल तैयार करिए। मैं आपके लिए अभी देखिए एक एनिमेशन भी लाया हूँ, इसको आप देखिए किस तरह से काम करता है, ये देखिए।
तो इसका कैसे फोर्स लगेगा, कैसे ये बंद होगा, कैसे खुलेगा, कब खुलना बंद होना चाहिए, तो ये पूरा वर्किंग मॉडल यदि आप बनाएंगे तो बहुत इफेक्टिव होगा। फाइल में पूरा डिजाइन तैयार करिए, कैसे बनता है, कितना लोड लगेगा, कितना डायमेंशंस होती हैं, एज ए सिविल इंजीनियर पूरा आप इसमें कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट होगा यदि आप कर सकें तो बहुत ही बढ़िया। अगला हम बात कर लेते हैं, चौथा प्रोजेक्ट है experimental study of interlock brick made of plastic waste material, यानी निष्प्रयोज्य प्लास्टिक पदार्थ से बनाए गए इंटरलॉक ईंट का प्रयोगात्मक अध्ययन करना। एक्सपेरिमेंटल स्टडी यदि आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो इससे अच्छा प्रोजेक्ट आपके लिए हो नहीं सकता है। आप जानते हैं जितने भी polytechnic engineering कॉलेज हैं सब जगह कंप्रेशन टेस्टर या कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन रखी ही हुई है, नई आई है, सब जगह खरीदी गई हैं। तो आपको इसमें दो काम हो गए, एक तो आपका जो इंटरलॉक ब्रेक आप सभी जानते हैं, इंटरलॉक ब्रेक इस तरह से होते हैं, सभी आप पेवमेंट आपने देखी होगी। तो आपको जो इंटरलॉक ब्रेक बनाने हैं वो इंटरलॉक ब्रेक आपको किसके बनाते हैं, जो प्लास्टिक वेस्ट मटेरियल होता है, तो उसका कोई एक दो ब्रेक बनाकर देख लीजिए, उसको देखिए, पूरा नेट में सर्च करिए, पहले भी बन चुकी हैं, आप क्या लो कॉस्ट उसमें और क्या आप अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, उसको बना करके ईंट तैयार करके इंटरलॉक ब्रेक आप क्या करेंगे, उसको जो मशीन रखी है आपके इंस्टीट्यूट में, यदि आपके इंस्टीट्यूट में हम कहते हैं कोई स्टूडेंट ये कहता है हमारे इंस्टीट्यूट में नहीं, तो आप आसपास देखेंगे तो कई इस तरीके के टेस्टिंग का काम करते हैं, आप वहाँ से अपनी ब्रिक टेस्ट करा सकते हैं। तो आप एक नॉर्मल ब्रिक का और उस ब्रिक की आप टेस्टिंग करा करके स्ट्रेंथ आप बता सकते हैं कि देखिए कंप्रेशन स्ट्रेंथ या अन्य तरीके की स्ट्रेंथ ये इतनी है और ये कितनी अच्छी ब्रिक साबित होगी और कॉस्ट इसकी इतनी आएगी। तो पूरा आपको एनालिसिस करते हुए, पूरा पूरा मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस उसमें बताते हुए, पूरा प्राइस उसका बताते हुए और जो अवेलेबल जो ब्रिक्स हैं उनसे कंपेयर करते हुए पूरा आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करना है डिटेल, और बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट रिपोर्ट होगा। और निश्चित तौर पर ये जो प्लास्टिक वेस्ट जो लगातार जो इकोसिस्टम को, जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहा है प्लास्टिक, अगर उसका यूज़ करके आप कोई ब्रिक तैयार कर पाएँ या कोई इस तरीके का पेवमेंट का आप तैयार कर पाएँ तो एक बहुत बड़ी बात होगी। और ये एक्सपेरिमेंट जो आप कर लेते हैं यदि इसको अच्छे से बना लेंगे तो आपको बहुत अच्छा पेपर भी पब्लिश हो सकता है। और ना सिर्फ पॉलिटेक्निक के लिए तो बहुत बड़ी बात है यदि आप इतना कर लें, engineering कॉलेज के स्टूडेंट्स यदि इस प्रोजेक्ट को देखेंगे और इसको करेंगे तो निश्चित तौर पर उनको पेपर पब्लिकेशन में और आगे उनको जो ग्रोथ में करियर में उसमें बहुत हेल्प मिलेगा। तो इसको जरूर करिए, कोशिश करिए इसको करने की। अगला है design and fabrication of vertical lift bridge working model. तो ऊर्ध्वाधर लिफ्ट बांध जो होता है उसके वर्क कार्यकारी मॉडल का आपको डिजाइन एवं निर्माण करना है। तो ये वर्क जो ऊर्ध्वाधर लिफ्ट ब्रिज होता है वो कैसा होता है इसको हम देख लेते हैं। ये ब्रिज देखिए तो ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकली पूरा ऊपर उड़ जाता है और फिर नीचे आ जाता है। तो मान लीजिए जैसे ये नदी है कोई या कोई जलाशय है तो वहाँ से कोई बोट वगैरह चल रही है, तो जब बोट को निकलना होता है तो ऊपर उड़ जाता है, और जब गाड़ियाँ निकलनी होती है ट्रेन के लिए भी रेल के लिए भी, तो रेल निकल ली तो फिर नीचे आके उस पर सामान उसमें एक ही तल में आ जाता है। तो इसकी वर्किंग देखिए आपको समझ आ जाएगा। देखिए ये ये देखिए जब बोट को निकलना था या जहाज को तो ऊपर उड़ के अब देखिए उसमें बराबर से आ गया, अब गाड़ियाँ निकल गई, ट्रेन भी निकल सकती है इससे। तो इस तरीके की जो मॉडल है ये वर्टिकल लिफ्ट ये ब्रिज इसको कहते हैं, इसका वर्किंग मॉडल आपको बनाना है। कब ये ऊपर उठेगा, कब ये नीचे जाएगा, क्या आप मैकेनिज्म यूज करेंगे ऊपर नीचे करने के लिए, कितना फोर्स अप्लाई करेंगे, ब्रिज कैसे बनेगा, गाड़ियाँ आप ट्रेन निकलाएंगे कि आप कार रोड आप पास कराएंगे, नीचे कितनी उसकी हाइट होनी चाहिए, ब्रिज उसकी जो जहाज़ निकलते हैं या इतने हैं, नदी में आप बना रहे हैं तो कितनी लेंथ का बनेगा। तो ये सारा आपको केस स्टडी करते हुए पूरा आपको बनाना पड़ेगा। तो ये थे पांच बेस्ट प्रोजेक्ट आइडिया जो मेरे हिसाब से बेस्ट हैं, स्टूडेंट्स को काम करना चाहिए। एज ए सिविल इंजीनियर पूरा आप कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। ये प्रोजेक्ट ही ऐसी चीज़ है सिक्स सेमेस्टर में होता है जो पूरे साल तीन साल आपने एज ए डिप्लोमा इंजीनियर पढ़ाई की है वो आपके उसको व्यक्त करता है, अभिव्यक्त करता है कि स्टूडेंट ने क्या सीखा है, क्या पढ़ाई की है। तो इसको बहुत अच्छे से बनाइए। कोई दिक्कत हो, समस्या हो, अगर मैं आपकी हेल्प कर सकूँगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। आप कमेंट्स बॉक्स में आप अपना मुझे ज़रूर बताइएगा, पूछिएगा, तो मैं आपको ज़रूर गाइड कर दूंगा। तो ये मेरी पहली किस्त थी बेस्ट फाइव प्रोजेक्ट आइडियाज़ की। आपको यदि और कोई आइडियाज़ चाहिए हो, आपको लगता है कि इनमें कोई समस्याएं हैं, प्रॉब्लम्स है, तो मैं एक किस्त और आपको बनाऊंगा, उसमें मैं फिर पांच बेस्ट आइडिया और बताऊंगा। तो इस तरह से दस प्रोजेक्ट आइडियाज़ में से जो आपको अच्छे लगें वो आप कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। उम्मीद करता हूं कि आप प्रोजेक्ट मॉडल बहुत अच्छा बनाएंगे और यही सही समय है अपने कार्य को करने का। बिल्कुल शुरुआत कर दीजिए और उसको लगातार मेहनत करते हुए उसको आप बनाइए। फाइल बहुत अच्छी बनाइए। मैं पूरा गाइड करूंगा फाइल कैसे बनती है, कैसे बनाई जाती है, वो मैं टेलीग्राम चैनल में पहले भी शेयर कर चुका हूं, फिर इस बार शेयर कर दूंगा। तो आपको शुभकामनाओं सहित कि प्रोजेक्ट बहुत अच्छा बनेगा आपका और एक अच्छे सिविल इंजीनियर बन करके आप बाहर निकलेंगे इंस्टीट्यूट से, अपनी संस्था का, अपने परिवार का, अपने समाज का और देश का नाम रोशन करेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।